हेलो गाइस, कैसे हो भी सब लोग? All good, very nice. आज हम लोग कुछ torque की और बातें करने वाले हैं। हम लोग rotational Dynamics की और, और अच्छी अच्छी बातें करने वाले हैं। ऑल राइट, सो मेरा नाम है Gagandeep Singh, मैं आपका मास्टर। ये हम सबका बहुत ही प्यारा चैनल जिसका नाम है Newton Paaji. चलिए आज की वार्तालाप शुरू करते हैं। जैसे हमने लीनियर मोशन में पढ़ा था कि Newton second law of motion कहता है F external net acting on the system is equal to mass into acceleration of center of mass. ये पढ़ा था हमने। rotation में फोर्स, जैसे लीनियर में फोर्स होता है, rotation में वो torque आ जाता है। लीनियर में मास होता है, rotation में वो moment of inertia आ जाता है। वहां पे एक्सेलरेशन होता है, यहां पे एंगुलर एक्सेलरेशन होगा। तो similarly we can say that tau is equal to I alpha, where I is moment of inertia and alpha is angular acceleration. The net torque acting that will be equal to I alpha. समझ में आई बात? छोटी-छोटी बातों से शुरू कर लेते हैं। मान लीजिए कि अपने पास एक डिस्क है, डिस्क, ठीक है, मास m, radius, अरे डिस्क टेढ़ी बन गई। We are having a disc, mass m and radius r, ठीक है, ओके। मान लो यहां पे मैं एक F force लगा के इस डिस्क को घुमाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, F force लगा के डिस्क को घुमाने की कोशिश कर रहा हूं। ये डिस्क इस axis के अराउंड बंधी हुई है, ये axis हॉरिजॉन्टल है, स्टेबल axis है। Okay, mass m radius r disc. So question is find angular acceleration of the disc. Very simple question. तो मैं क्या कहूंगा कि भाई torque about O is equal to I alpha. हाँ कि ना? कितना torque लग रहा है? फोर्स F का कितना आएगा? F into R. I कितना है? M R square by two. Alpha कितना है? अरे वो तो निकालना है। R ने R को मारा, अल्फा आया two F by M R. So this is your angular acceleration. समझ में आई बात? अच्छा, यहां पे एक क्वेश्चन ये हो सकता है, सर वेट भी तो लग रहा होगा, तो वेट का torque क्यों नहीं लिया? ध्यान देना, वेट लग रहा होगा center of mass पे, राइट, बिल्कुल सेंटर पे, तो वेट का torque about this point zero. अरे हाँ कि ना यार, उसका torque ही नहीं आया तो मैंने नहीं लिखा। समझ में आई बात? पक्का? Very nice. अगला क्वेश्चन करते हैं, ध्यान देना, अच्छा क्वेश्चन। <clears throat> मान लो कि अपने पास एक पुली है, पुली क्या है? पुली सही बनी है, पुली लग तो रहा है। This is the pulley. Disc ले लो इसको, disc mass m radius r, इसके ऊपर रस्सी बांध दी ऐसे, और रस्सी बांधी हुई है, ठीक है। रस्सी के दूसरे एंड पे मैंने एक मास लटका दिया, सेम मास मान लेते हैं m, block लटका दिया। Find the acceleration, find the acceleration of block. Block का एक्सेलरेशन कितना होगा यह बताना है। चलिए हो जाइए शुरू। देखो फ्री बॉडी डायग्राम बनाना कंपलसरी है भाई साहब। फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तभी दुनिया चमकेगी अपनी, <coughs> है ना। तो मान लेते हैं कि इसका एक्सेलरेशन ए नीचे की ओर है। बहुत बढ़िया, मैंने फ्री बॉडी डायग्राम बनाया मास का, रस्सी की टेंशन ऊपर लगा दी, वेट नीचे लगा दिया, एक्सेलरेशन नीचे की ओर है तो मैंने लिख दिया नीचे की तरफ net force is equal to M A. First equation. कितने वेरिएबल हैं? टी वेरिएबल है, ए वेरिएबल है, दो वेरिएबल तो आगे, एक इक्वेशन आई है अभी तक, ठीक है भाई। और इक्वेशन ढूंढो। तो इस पुली का फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। पुली इज अ डिस्क, इसके ऊपर लगेगी टेंशन टी ऐसे, क्योंकि टेंशन तो खींचती है ना, खींचेगी यहां पे, तो यहां पे कौन सी फोर्स वाली कोई इक्वेशन आएगी नहीं, because, because इसका एक्शन तो जीरो है। अरे हाँ कि ना, ध्यान देना। torque की इक्वेशन ले लेते हैं about point O. Torque about point O is equal to I alpha, तो moment of inertia भी ओ के अराउंड लिखा जाएगा। torque कितना आएगा? T into R is equal to M R square by two into alpha. Okay, कितने वेरिएबल हो गए? टी, ए, अल्फा, तीन वेरिएबल है, दो इक्वेशन है। अच्छा, इसका मतलब एक इक्वेशन और चाहिए, ध्यान देना। वो इक्वेशन आएगी अल्फा और ए के बीच का एक रिलेशन, ध्यान देना इधर। आ, हाँ, यहां पे डिस्कशन कर लेता हूं। ये जो रस्सी का पॉइंट है, है ना, मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूं, जूम, इसको जूम कर लेता हूं, रस्सी थोड़ी मोटी बना लेते, रस्सी थोड़ी मोटी बना लेता हूं, है ना। आ, आ, ये रस्सी है, ठीक है, ध्यान देना। रस्सी का ये वाला पॉइंट ए axis से नीचे जा रहा है, is it right? रस्सी का ये वाला पॉइंट, पूरी की पूरी रस्सी ही ए axis से नीचे जा रही है, तो रस्सी का ये वाला पॉइंट ए axis से नीचे जा रहा है, ठीक है। ये डिस्क है, ये लेफ्ट में डिस्क है। डिस्क का ये वाला पॉइंट बिल्कुल जो रिम पे है, उसका एक्सेलरेशन कितना होगा? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा आर अल्फा। सही बोल रहा हूं? जो डिस्क है उसके रिम का एक्सेलरेशन होगा टेंजेंशियल आर अल्फा।
टेंजेंट नीचे की ओर होगा, बिकॉज ये डिस्क क्लॉकवाइज अल्फा से एक्सेलरेट कर रही होगी। ठीक है, समझ में आया? <coughs> हाँ कि ना यार? ओके, अब ये रस्सी इस डिस्क के ऊपर स्लिप नहीं कर रही। <coughs> ठीक है, रस्सी है जो डिस्क के ऊपर स्लिप नहीं कर रही, रस्सी घूम रही है, डिस्क भी घूम रही है। तो भाई साहब अगर कोई स्लिपिंग नहीं हो रही तो ये दोनों पॉइंट के बीच में रिलेटिव मोशन जीरो होगा। <coughs> हाँ कि ना? ये दोनों पॉइंट के बीच में, रस्सी और डिस्क के बीच में रिलेटिव मोशन जीरो होगा, तो फिर ये दोनों एक्सेलरेशन सेम आने चाहिए। It means A is equal to R alpha. आगे तीसरी क्वेश्चन, 99% तुम्हारा A is equal to R alpha ही आएगा, पर हमेशा नहीं आएगा, समझ के करो तो जिंदगी आसान बनेगी। ठीक है, A is equal to R alpha, तो, अ, अल्फा की वैल्यू यहां पुट कर देता हूं मैं। I will say T into R is equal to M R square by two into A by R. R ने आर को मारा, आर ने आर को मारा, टी की वैल्यू आ गई एम ए बाय टू। ऊपर पुट कर दो तो तुम्हें मिलेगा M G is equal to three M A by two, M ने एम को मारा, A is equal to two G by three. कहानी खत्म। अरे समझ में आया? पक्का? देख लो, छाप लो। ऑल राइट, मिटा दो। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तुमने वो पर्दे देखे हैं? पर्दे अंग्रेजी में क्या कहते हैं? कर्टन्स। कर्टन्स जो ऐसे रोल होके ऊपर जाते हैं और रोल होके नीचे आते हैं, देखे हैं क्या? बस उन्हीं की चर्चा कर रहा हूं। मान लो कि we are having a cylinder, ठीक है, ये सिलेंडर है, ये ऊपर से बंधा हुआ है ऐसे, रस्सी, रस्सी लिपटी हुई है सिलेंडर पे और ये रस्सी ऊपर बंधी हुई है। ओके, हॉलो सिलेंडर ले लेते हैं। Hollow cylinder, mass M, radius R. ठीक है, बहुत बढ़िया, मजा आया। ऑल राइट, अभी क्या ये सिलेंडर अनरोल होता होता नीचे आ रहा होगा? हाँ कि ना? रस्सी के ऊपर ये स्लिप नहीं कर रहा है, रस्सी बिल्कुल बंधी हुई है, अनरोल होके नीचे आ रहा है। Question is find the acceleration of cylinder. करो भाई, पॉज करो, करो, हो गया, देखना ध्यान से। फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं।
सिलेंडर का फ्री बॉडी डायग्राम, ऊपर लग गई टेंशन टी, नीचे लग गया mg, एक्सेलेरेशन नीचे की ओर मान लेते हैं, तो हमने लिखा mg minus T is equal to M A. ठीक बात। और तुम्हें यह भी समझ में आ रहा होगा कि ये क्लॉकवाइज अल्फा से एक्सेलरेट कर रहा होगा, तो ओ पॉइंट के around torque T into R is equal to M R square into alpha. M R square क्यों? क्योंकि ये हॉलो सिलेंडर है भाई, सब एम आर स्क्वायर होता है। ठीक है, अपने पास तीन वेरिएबल, दो इक्वेशन, एक इक्वेशन और चाहिए अल्फा और ए के बीच में। हम्म, ध्यान देना, क्या देना? ध्यान। ये जो तुम्हारा सिलेंडर है, ये जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट रस्सी पे, ये रेस्ट पे है, क्योंकि तुम्हारी रस्सी कहीं नहीं भाग रही। ये वाला जो पॉइंट है ना, ये रेस्ट पे है। अरे हाँ कि ना? और मैंने बताया था रिजिड बॉडी में जो ओमेगा होती है वो किसी भी पॉइंट के अराउंड निकालो बॉडी की ओमेगा ही आएगी, और जो अल्फा होता है किसी भी पॉइंट के अराउंड निकालो अल्फा ही आएगा। तुम ये सोच सकते हो कि इस इंस्टेंट पे ये बॉडी इस पॉइंट के अराउंड अल्फा से एक्सेलरेट कर रही है, चाहे सेंटर के अराउंड ले लो, चाहे बॉडी के एंड के अराउंड ले लो, अल्फा ही आएगा। चमका, ओके। तो इस पॉइंट का सेंटर का एक्सेलरेशन नीचे की ओर क्या आएगा? Are alpha. अच्छा, उसका आर कितना है, उसकी दूरी कितनी है? आर के बराबर ही है। तो सेंट्रल पॉइंट का एक्सेलरेशन आया आर अल्फा। अरे भाई साहब, हम तो उसको ए मान रखे हैं, सेंटर पॉइंट के एक्सेलरेशन को ए बोला है, तो A is equal to R alpha. अरे नहीं आया, चमका क्या? यहां से तुम्हारा T is equal to M A आ जाएगा और ए की वैल्यू जी बाई टू आ जाएगी। क्या ये बात समझ में आई? पक्का सोच लो, देख लो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। <clears throat> तुमने ऐसा कुछ देखा है? हम्म, हम्म, हाँ, दोनों फिगर बना देता हूं। मान लो कि we are having a cylinder in this shape, ऐसी शेप का सिलेंडर है, ठीक है, जिसका एक साइड का रेडियस are है और एक टू are है। समझ में आया है ना? बहुत बढ़िया, मजा आया। ये जो इसकी axis है ये बंधी हुई है ऐसे, ये बंधी हुई है, मतलब ये सिलेंडर कहीं नहीं भाग सकता, ये बंधी हुई है बस, ये घूम सकता है, ठीक है, ये घूम सकता है बस, ठीक है। और गिवन है कि इसका moment of inertia about this axis is let say I, I is given, the moment of inertia of this, this body about the given axis is I, ये गिवन है। फिर ना यहां पे ना ऐसे मास लटका रखा है, ये मास को हम लोग एम बोल देते हैं, ठीक है, ऐसे लटका रखा है। फील आ रही है तुम्हें? और दूसरी साइड टू एम लटका रखा है। अरे समझ में आया ना, ध्यान से देखो, ये जो मास है ना, ये इसकी रस्सी इससे लिपटते हुए फिर वो रस्सी उधर चलेगी बड़े वाले पे, और दूसरी साइड से टू एम है। अगर मैं इसका साइड व्यू बनाऊं, इधर से देखूं, इसका साइड व्यू कुछ ऐसा बनेगा, इसका साइड व्यू कुछ ये बनेगा। देखो देखो देखो, यही बनेगा क्या? हाँ जी सर, यही बन रहा है, ठीक है, है ना। आर और टू आर। क्वेश्चन है, find acceleration of both the blocks, दोनों ब्लॉक का एक्सेलरेशन बताना है, मजा आएगा। चलो चलो चलो, बताओ बताओ बताओ, तब तक मैं ये मिटाता हूं, तुम इसका एक्सेलरेशन निकालने की, दोनों ब्लॉक्स का एक्सेलरेशन निकालने की कोशिश करो। बड़ा अच्छा क्वेश्चन लिया मैंने, बिल्कुल एडवांस, मजेदार, अच्छा क्वेश्चन है ये, करो इसको, है ना। मैंने सोचा क्या चौमो क्वेश्चन कराएंगे, तो बढ़िया क्वेश्चन कराते हैं सीधा, करो। देखो सबसे पहले तो दोनों एक्सर, दोनों जो टेंशन है ना वो डिफरेंट है, मान लो एक बार डिफरेंट टी वन और टी टू, और मान लेते हैं कि ये नीचे जा रहा है ए टू से और मान लेते हैं ये ऊपर जा रहा है ए वन से, ठीक है। एक्सेलरेशन डिफरेंट मान लेते हैं, देख लेते हैं सेम आ गए तो आ गए, डिफरेंट आ गए तो डिफरेंट आ गए, अभी डिफरेंट मान लेते हैं। तो मैंने टू एम वाले की इक्वेशन लिखी, two M G minus T two is equal to two M A two, ठीक है। मैंने एम वाले की इक्वेशन लिखी, T one minus M G is equal to M A one, first equation, second equation, समझ में आया।
ओके ऑलराइट, बहुत बढ़िया, मजा आया। मैंने माना है कि टू एम नीचे जा रहा है, तो भाई साहब तुम्हारी ये डिस्क या जो भी तुम्हारा ये सिस्टम है ये क्लॉकवाइज घूम रहा होगा। मान लिया कि मैंने अल्फा से क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो मैंने फिर इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाया अपनी ये बॉडी का, मैंने इधर बनाया टी वन और इधर बनाया टी टू और अल्फा से इसको घुमा दिया। तो मैंने इसके torque इक्वेशन लिखी। देखो क्लॉकवाइज घूमना है तो टी टू का torque बड़ा होना चाहिए, हाँ कि ना? तो मैंने लिखा T two into two R centre के राउंड, और टी वन का उल्टा है तो minus T one into R, क्योंकि इसकी दूरी तो आर है। ये नेट torque लिख लिया is equal to I into alpha, क्योंकि moment of inertia I दे रखा है और अल्फा मैंने माना था। कोई दिक्कत परेशानी? कितने वेरिएबल हैं? टी टू ए टू दो वेरिएबल, टी वन तीन वेरिएबल, ए वन चार वेरिएबल, अल्फा पांच वेरिएबल। इक्वेशन कितनी बनी है अभी तक? तीन। अरे कितनी इक्वेशन बनी है? तीन। अच्छा, इसका मतलब और इक्वेशन चाहिए? जी जनाब बिल्कुल चाहिए और इक्वेशन। ठीक है, अल्फा ए वन ए टू में कुछ कुछ रिलेशन निकालने की हम लोग कोशिश करते हैं। ध्यान देना, ध्यान देना है ना। ओके, ये वाला पॉइंट, मतलब ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट ऊपर जा रहा है ए वन से। अरे हाँ कि ना, ऊपर जा रहा है ए वन से। अगर तुम इस बॉडी के रिस्पेक्ट में देखोगे तो ये ए वन की वैल्यू हो जाएगी आर अल्फा, हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? समझ में आया? अरे ये वाला पॉइंट ऊपर जा रहा है ए वन से और यहां पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन अल्फा आर नजर आएगा, तो ए वन की वैल्यू क्या आएगी? आर अल्फा। बहुत बढ़िया। ये वाला पॉइंट नीचे जा रहा है ए टू से और इस सिस्टम के रिस्पेक्ट में, इस बॉडी के रिस्पेक्ट में इसका एक्सेलरेशन आएगा अल्फा इंटू इसका radius, radius is two R, तो it means A two is equal to two R alpha. ये फोर्थ इक्वेशन, ये fifth equation. Number of variables is equal to number of equation, solve खुद कर लेना। कर लोगे ना खुद से यार, इतना तो कर लोगे। अब इक्वेशंस बनाना मैंने सिखा दिया, सॉल्व खुद से कर सकते हो। ठीक है, अच्छा क्वेश्चंस लिया था, अच्छा मजेदार क्वेश्चंस। समझ में आई बात? पक्का मिटा दो। ठीक, इसका एक आसान वर्जन कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल वाला वर्जन। मान लो कि अपने पास एक पुली है और पुली बंधी हुई है, इधर हमने एक स्मॉल एम लटका रखा है, इधर हमने कुछ मान लो कि कैपिटल एम लटका रखा है, यहाँ पे ये पुली है, ठीक है। ये जो रस्सी है ना, ये इसके ऊपर स्लाइड नहीं करती। There is some friction between the रस्सी and the pulley, and the pulley is also rotating with the रस्सी, ठीक। पुली भी घूम रही है। पुली को हम लोग मान लेते हैं डिस्क मान लेते हैं, आ, मास एम की, रेडियस are की, ठीक है। तो पूछा है कि फाइंड, फाइंड एक्सेलरेशन ए। ये मान लो ए से नीचे जा रहा है, ये ए से ऊपर जा रहा है, ठीक है। ए बताना है अपने को। चलो इनको अलग अलग मान लेते हैं, इनको ए वन मान लेते हैं, इसको ए टू मान लेते हैं, ठीक है ना। रस्सी में टेंशन यहाँ पे टी टू मान लो, यहाँ पे टी वन मान लेते हैं। ये नीचे जा रहा है ए वन से, हमने लिखा M G minus T one is equal to M A one. ये ऊपर जा रहा है तो T two minus M G is equal to M A two. बिल्कुल सही लिखा, दो इक्वेशन लिख दी। अब हम लोग बात करते हैं इस पुली की। पुली पे तुम इक्वेशन लिखो, इधर को लगेगा टी टू, इधर को लगेगा टी वन, नीचे जाना है क्लॉकवाइज घूमना पड़ेगा, मान लेते हैं अल्फा से घूम रहे हैं, तो torque लिखो लिखो लिखो, T one into R minus T two into R is equal to M R square by two into alpha. कितने variable? T one A one, T two A two, चार वेरिएबल और अल्फा पांच वेरिएबल। इक्वेशन अभी अपनी तीन बनी है, तो दो इक्वेशन और चाहिए। हम्म, बहुत बढ़िया, शानदार, मजा आया। ओके, ये वाले पॉइंट का एक्सेलरेशन नीचे की तरफ ए वन लिया है, अच्छा तो फिर इस डिस्क के रिस्पेक्ट में आर अल्फा होगा, अरे टेंजेंशियल आर अल्फा होगा, it means R alpha is equal to A one. और इस पॉइंट का एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ ए टू लिया है, तो वैसे कितना होगा, आर अल्फा ही होगा, तो R alpha is equal to A two. हो गई पांच इक्वेशन। मैं सॉल्व करके दिखाऊं इसको, देखना इधर देखना, अल्फा की वैल्यू को, अच्छा ए वन और ए टू तो बराबर रख दो तुम, ये तो उड़ गए, ए वन ए टू को बराबर रखते हैं और अल्फा की value A by R put कर देते हैं, ठीक है। ए बाय आर, आर ने आर को मारा, आर ने आर को मारा, तो ये आ, यहां से आ गया T one minus T two is equal to M A by two, ठीक है। टी वन की वैल्यू पहले से उठा लो, M G minus M A, और टी टू की वैल्यू यहां से उठा लो, minus M G minus M A is equal to M A by two. Okay, तो ये बना m minus m into g is equal to a m plus three m by two. Okay, तो ए की वैल्यू आ गई m minus m into g divide by m plus three m by two. क्या ये चमका? इस तरीके से तुम टी वन की वैल्यू भी निकाल लोगे यार, ए की वैल्यू पुट करो, टी टू की वैल्यू भी आ जाएगी, अल्फा भी आ जाएगा, सब आ जाएगा, सब आ जाएगा। इक्वेशंस लिखनी आनी चाहिए अपने को, गलती नहीं करनी, समझ के करना है, बिल्कुल बेसिक से करना है। चमका मिटा दूं, ठीक। एक और क्वेश्चन लेता हूं, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, चामू सा क्वेश्चन। मान लो कि अपने पास रॉड है, रॉड क्या है? रॉड। ये यहां से बंधी हुई है, मास एम लेंथ एल, यहां से बंधी हुई है, हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे थी, हाँ छोड़ दी, released, if just released, find angular acceleration alpha, पता करो। ठीक है, अभी पता कर लेते हैं। फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं सबसे पहले। अच्छा, यहां पे एमजी लग रहा होगा सेंटर पे, यहां पे हिंज है, कोई ना कोई नॉर्मल फोर्स लग रही होगी। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे अल्फा बताना है तो मैं इस ओ पॉइंट के अराउंड torque निकाल लेता हूं, नेट torque, क्योंकि एन का torque तो जीरो आ जाएगा, हाँ कि ना। तो मैंने लिखा एन का torque जीरो, तो M G into L by two, ये torque हो गया, is equal to I into alpha. इस ओ पॉइंट के अराउंड आई कितना होता है? M L square by three into alpha. M ने एम को मारा, एल ने एल को मारा, अल्फा की वैल्यू क्या आई? Three G by two L. समझ में आया पक्का? पर मेरा ये क्वेश्चन ये था ही नहीं। <laughs> मैं कुछ और ही पूछना चाहता हूं, ध्यान देना मैं क्या पूछना चाहता हूं, मजेदार question. What is, what is the force on hinge, force on hinge at t is equal to zero. जैसे हमने रिलीज करी, ये नॉर्मल की वैल्यू बताओ, क्या बताओ? नॉर्मल की वैल्यू बताओ भाई, क्या होएगी नॉर्मल की वैल्यू? अच्छा, नॉर्मल की वैल्यू बतानी है, ठीक है, कैसे बताएंगे, ध्यान देना। Net force is equal to mass into acceleration of center of mass. तो ये पॉइंट अगर सी है, center of mass है, I will write mg minus N, N की वैल्यू निकालनी है सन्नाटो मेरे को। मैंने कहा M G minus N is equal to M into A C, सही बात है। ए सी क्या होगा? A C will be R alpha. इस पॉइंट से देखो, ये पॉइंट के अराउंड पूरी बॉडी घूम रही है, तो सी पॉइंट भी नीचे जाने वाला होगा, तो सी पॉइंट का कुछ एक्सेलेरेशन होगा नीचे की ओर, and A C is equal to R alpha आएगा। अच्छा, कितना रेडियस है इस पॉइंट का? एल बाई टू। कितना है? एल बाई टू। तो L by two into three G by two L, that is equal to three G by four. चमका पुट कर दो, M G minus N is equal to M into three G by four. So normal की value M G by four. अच्छा क्वेश्चन था भाई साहब, समझ में आया पक्का? देख लो। अब इसी, इसी वैरायटी का मैं एक लेवल और ऊपर जाता हूं, ध्यान देना, मिटा दूं इसको। ये रॉड नीचे गिरना शुरू हो गई, सही बात है। तो ये नीचे गिरते गिरते कुछ ऐसे हो गई, ठीक है, समझ में आना। ये एंगल मान लो 53 डिग्री, ठीक है। क्वेश्चन सुनना आप ध्यान से, मजा आएगा। इन ब्लू पोजीशन, जब रॉड ब्लू वाली पोजीशन में आ जाएगी, फाइंड अल्फा, कितना एंगुलर रिलैक्सेशन है, बी ओमेगा, कितनी एंगुलर वेलोसिटी है, C net force on hinge, hinge पे नेट फोर्स बताओ। भाई साहब बहुत तगड़ा क्वेश्चन ले रहा हूं मैं, मजेदार फील आ जाएगी, फील। कोशिश करो तुम, कोशिश करो। शुरू करता हूं मैं। यहां पे अभी इस जगह पे इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाया जाए। ओके, फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, सेंटर पे लग रहा होगा एमजी और, अ, यहां पे कुछ नॉर्मल फोर्स लग रही होगी। मैं इसके दो कंपोनेंट ले लेता हूं नॉर्मल के, एक मैं ले लेता हूं इधर को N1 इधर को N2, ठीक है। मुझे अल्फा बताना है, तो मैं इसी पॉइंट के अराउंड torque निकाल लेता हूं ताकि N1 और N2 का torque जीरो हो जाए। अरे हाँ कि ना यार, ध्यान देना। तो मेरे को बताना है mg का torque. mg के torque के लिए मुझे ये वाली लेंथ चाहिए। ये वाली जो लेंथ आएगी वो आएगी L by two का cos 53। सही बोल रहा हूं ना यार, ये 53 है ना, L by two का cos 53, ये वाली लेंथ आएगी। कौन सी वाली? ये वाली, ये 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 वाली। तो torque लिखा जाएगा O पॉइंट के अराउंड mg का, mg into L by two cos 53 degree. कोई और torque आएगा O के अराउंड? नहीं आएगा। Is equal to I into alpha. I कितना है? M L square by three into alpha. M ने एम को मारा, एक एल ने एक को मारा, so G by two into cos 53 कितना होता है? Three by five is equal to L alpha by three. तो अल्फा की वैल्यू आ गई, कितनी आ गई भाई? Nine G by ten L. अरे सही निकाला है क्या, कोई कैलकुलेशन मिस्टेक? हाँ, nine G by ten L alpha की वैल्यू आ गई। बी पार्ट ओमेगा बताना है। अच्छा ओमेगा बताना, omega is omega final square is equal to omega initial square plus two alpha theta. हाँ कि ना? ओमेगा फाइनल अपने को बताना है, इनिशियली तो रेस्ट पे था और अल्फा की value nine G by ten L आ गई है ना। थीटा कितना थीटा घूमा? 53 घूम गया। 53, 53 को हम लोग रेडियन में कैसे बताएंगे? 53 डिवाइड बाय 180 इंटू पाई, रेडियन में कन्वर्ट हो गया। यहां से ओमेगा फाइनल की वैल्यू आ जाएगी। अरे हाँ कि ना यार, समझ में आया पक्का? लेकिन ये गलत है। अब ये गलत क्यों है? वो गलत इसलिए है क्योंकि तुम्हारा अल्फा कांस्टेंट नहीं है। ये इक्वेशंस ऑफ मोशन तभी लगती हैं जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है, एंगुलर एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। याद करो पिछले क्वेश्चन में t is equal to zero पे अल्फा की वैल्यू आई थी three G by two L और यहां पे आ रही है nine G by ten L. इसका मतलब जैसे जैसे वो नीचे गिर रहा है, जैसे जैसे वो नीचे गिरेगा थीटा की वैल्यू चेंज होगी तो अल्फा भी चेंज होगा। अरे नहीं आया, अरे थीटा की वैल्यू चेंज होगी यार तो अल्फा भी चेंज होगा। अगर अल्फा चेंज होगा तो तुम ये नहीं लगा सकते। अच्छा फिर कैसे निकालेंगे, देखते हैं यार, निकालेंगे। ये समझ में आया तुम्हें पक्का? ठीक है, मिटा दूं इसको। ऑलराइट, देखना अब कैसे निकालते हैं। याद है मैंने जब moment of inertia की बातचीत करी थी तब मैंने कहा था कि जो एनर्जी होती है रोटेटिंग बॉडी की वो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर होती है। एनर्जी की बातें वैसे आगे भी करेंगे, पर तुम्हें याद होगा कि मैंने moment of inertia डिफाइन करते वक्त एक बॉडी की रोटेशनल एनर्जी निकालने की कोशिश करी थी। करी थी कि नहीं? हाँ करी तो थी सर। इसका center of mass यहां से कुछ नीचे गिर चुका है। पहले तो ये निकाल लेते हैं ये कितना नीचे गिर चुका है। ये आएगा L by two sine fifty three degree. इसने कुछ पोटेंशियल एनर्जी लूज कर दी तो इसने कुछ काइनेटिक एनर्जी रोटेशनल वाली गेन कर ली होगी, हाँ कि ना? It means M G delta H is equal to half I omega square. समझ में आया? पक्का? Very good. Delta H कितना है? डेल्टा एच है L by two into four by five is equal to half moment of inertia about the rotating axis कितना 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 M L square by three omega square. काटा पीटी शुरू कर दो। ये टू ने टू को मारा, एम ने एम को मारा, एक एल ने एक एल को मारा। ओके, तो omega is equal to twelve G by five L का अंडर रूट। देख लो कुछ रह ना गया हो, लगता तो नहीं है कि कुछ रह गया। So this is the omega, your angular velocity when the rod is in this position. ओ हो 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 सर, ये तो हमारे दिमाग के सारे तोते उड़ गए। सी पार्ट देखो, तोते क्या कबूतर, हाथी, गधे, मकोड़े, कीड़े, मच्छर सब उड़ जाएंगे भाई साहब। Net force on the hinge, ये N1 और N2 की वैल्यूज निकालनी है, मजा तो इसमें आएगा, अच्छे से इसमें लगेगा न्यूटन सेकंड लॉ, अच्छे से, ए, जो जबरदस्त न्यूटन सेकंड लॉ लगेगा, सारे तार खुल जाएंगे यहां के। छाप लिया पक्का? अल्फा और ओमेगा की वैल्यू नोट डाउन कर लो, काम में आएंगी। Alpha is equal to nine G by ten L और omega is equal to under root twelve G by five L. ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अरे मैंने कुछ गड़बड़ तो नहीं करी ना? ठीक है चलो मैं मिटाता हूं इसको, हम लोग फिर सी पार्ट पे चर्चा कर लेते हैं, है ना? सी पार्ट की चर्चा कर लेते हैं भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है। फ्री बॉडी डायग्राम इसका ये रहा, मैं एक बार दोबारा बना लेता हूं।
मैंने इसके यहाँ पे लगने वाली फोर्स के दो कंपोनेंट कर लिए, एक मैंने कर लिया N1 और एक कर लिया N2। ठीक किया? हाँ सर, ठीक ही किया होगा। ये 53 डिग्री। अब इसका, इसका जो मास, ये वेट है ना, वेट, इसके भी दो कंपोनेंट कर लेता हूं। ध्यान देना, ये 53 है, ये mg है और ये 53 है, ठीक है। तो, तो, तो तुम्हारे इस mg के दो कंपोनेंट कर लेता हूं, एक mg sin 53 degree which is four by five M G, ठीक है, एक mg का cos 53 degree which is three by five M G। और तो कोई फोर्स नहीं लग रही, हम्म, ठीक है। सेंटर की तरफ लगने वाली net force is centripetal force, right. Centre की तरफ लगने वाली net force N2 minus four by five M G is equal to M omega square R is equal to mass into centripetal acceleration m omega square r। तो m, m omega square r is equal to m omega square की वैल्यू आएगी 12 g by 5L into, यहां पे r कितना है? अरे सेंटर का देखा जाता है ना, net force is equal to mass into centripetal acceleration of center of mass. तो center of mass का r कितना है? L by two. ओ हो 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 is equal to six M G by five. तो N2 कितना आया? Plus four by five M G is equal to two M G. यही आया क्या? अरे कुछ गड़बड़ तो नहीं होगी, लग तो यही रहा है। <laughs> टू एम जी आ गया, लेकिन ये N2 की वैल्यू आई है, अभी N1 की निकालनी बाकी है। इस डायरेक्शन में सोचते हैं, इस डायरेक्शन में क्या बॉडी इधर की ओर एक्सेलरेट कर रही है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, हाँ कि ना? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कितना है अभी? AT is equal to R alpha, यानी कि L by two into, into nine G by ten L is equal to nine G by twenty. ये टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है। तो इधर की तरफ, इधर की तरफ लिखा जाएगा net force three by five M G minus N one is equal to mass into center of mass का एक्सेलरेशन। तो N1 आया, कितना आया N1? Three by five M G minus nine by twenty M G. कितना आया ये, कितना आया, कितना, कितना?
Three by twenty M G. समझ में आया? एक फोर्स तुम्हारी ये रही और एक फोर्स ये रही। नेट फोर्स कैसे निकालेंगे? Under root of N one square plus N two square. ये कर देंगे तुम्हारी net force on the hinge आ जाएगी। चमका के नहीं चमका? पक्का? वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, शानदार, मजा आया इस क्वेश्चन में। ठीक है, तो ठीक है, मैं Assignment में कुछ और क्वेश्चंस दे देता हूं। ये आज के मोस्टली क्वेश्चन एडवांस लेवल के ही थे, ठीक है, आज के most questions were of advance level. मैं तुम्हें Assignment में कुछ और क्वेश्चंस दे देता हूं, तुम उनकी प्रैक्टिस करो, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग एंगुलर मोमेंटम वगैरह वगैरह की चर्चा करते हैं, which is a very nice topic, और तुम्हें बड़े अच्छे से मजे से समझ में आएगा। ठीक बात, चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Till then, Tata.